अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ समर के जो ड्रेसेस की डिज़ाइन शेयर करूंगी। ये जैकार्ड का ड्रेस है हमारे पास स्काई ब्लू कलर में। ये हमने इसको फ्रॉक का जो स्टाइल दिया है, ऑल ओवर प्रिंट हो तो उसको आप अपनी मर्ज़ी से डिज़ाइन कर सकती है ड्रेसेस को। ये ऑल ओवर का डिज़ाइन था शर्ट का, जैकार्ड में है ये। इसके ऊपर काफ़ी खूबसूरत सा जैकार्ड जो बना हुआ है। ये हमने एक एक जो साइडों पर पैनल डाला है और नीचे से हमने इसका फ्लेयर बढ़ाया है। चाहते तो हम इसको ए लाइन शेप भी दे सकते थे, लेकिन ये वाली जो इस तरह से हम यहाँ पे साइडों पे पैनल डालती हैं, ये रेप जो होती है तो इसकी वजह से नीचे से हमारा फ्रॉक का जो फ्लेयर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से इसकी खूबसूरती में इजाफा हो जाता है। कि जो पैनल हमने अटैच की है, पहले मैं आपको यहाँ से आपकी नेक, इसकी नेक से स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पे हमने ये बारह इंच का, यहाँ पे हमने यहाँ पे योक डाली है बारह इंच की। बारह इंच की योक डालने के बाद हमने इसकी वीक स्टाइल का इस तरह से हमने ये नेक रेडी की है इसका फ्रंट से, और यहाँ पे हमने सारी टोटली इसको पाइपिंग के साथ की है। और इस पूरे ड्रेसेस में जो हमने पाइपिंग की है वो गुम की है पाइपिंग। यहाँ पे देखिएगा ये सारी गुम तरीके से हमने यहाँ पे पाइपिंग की है इसके पैनल के साथ। ये इसकी फ्रंट साइड का जो पैनल है वो हमने योक के साथ इसके अटैच की है और पाइपिंग की है मैरून कलर की, और मैरून कलर की पाइपिंग के साथ ये हमने सिलक के इसके ऊपर लूप्स लगाए हैं। तीन तीन लूप्स हमने जो है थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे दोनों जो पैनल है उसके साथ साथ ये देखिएगा हमने यहाँ पे लूप्स लगा के इसको काफी अच्छी हमने डिजाइनर लुक दी है इस फ्रॉक को। उसके बाद हमने इसका फ्रंट और बैक साइड का जो दामन है वहाँ पे हमने यहाँ पे सिंपल पाइपिंग की है, और बैक साइड का जो हमने ये पैनल डाले हैं वो हमने शोल्डर से शुरू की है। यहाँ से शोल्डर से स्टार्ट करते हुए यहाँ पे भी हमने इसके पैनल के दरमियान में हमने पाइपिंग दी है, मैरून कलर की हमने पाइपिंग लगाई है, और फ्रंट और बैक साइड का जो इसका फ्लेयर है वो सेम एक जैसा रखा है हमने। ये इसके बाजू हैं, बाजुओं के दरमियान में हमने इस तरह से दो दो लूप्स लगाए हैं। दो दो लूप्स लगाने के बाद दरमियान में हमने एक बार इसकी सिंगल पाइपिंग की है, ये भी गोल तरीके से की है, और फ्रंट के बाजुओं पे हमने पाइपिंग की है। और ये काफ़ी जो था जो था वो काफ़ी बारीक था। इसके नीचे से हमने Lawn की स्लिप रेडी की है, वो जो सेम कलर की है, उसके बगैर जो सूट की लुक बिल्कुल नहीं आती। इस तरह से हमने इसकी नीचे से Lawn की स्लिप रेडी की है, जिससे इसकी खूबसूरती में काफ़ी इजाफा होगा। मैं नीचे से इसकी स्लिप रख के आपको दिखा रही हूँ कि उससे फिर सूट की जो ग्रेस है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। इस तरह के बारीक जो स्विस के सूट होते हैं उनके नीचे से भी आप हाँ सेम कलर की अगर स्लिप बनाती हैं तो वो ड्रेस आपका काफ़ी खूबसूरत हो जाता है सेम कलर की स्लिप लगाने से, बजाय इसके कि आप वाइट कलर की इसके नीचे से स्लिप यूज़ करें। मैं तो आपको यही कहूँगी कि आप जब भी इस तरह के बारीक कोई ड्रेसेस Lawn के हैं तो उनके नीचे से ये देखिएगा कि Lawn की शमीज़ सेम कलर की ही अच्छी लगती है। सेम कलर की स्लिप इसके नीचे से अच्छी लगनी थी, वाइट कलर की स्लिप इसके नीचे से बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगनी थी। ये इसका ट्राउज़र है जो ये भी जैकार्ड का ही है ट्राउज़र। ट्राउज़र पे हमने नीचे इसके जो बॉटम पे हमने तीन तीन एक एक पाउंड के प्लेट्स डाले हैं, पिटेक्स डाले हैं यहाँ पे। फ्रंट और बैक साइड पे हमने लास्टिक लगाया है। इस तरह से ये हमने इसका ट्राउज़र रेडी किया है। ये जैकार्ड का इसका दुपट्टा है, दुपट्टे पे हमने ये समोसा लेस लगाई है और इसके अंदर जो ट्रोज़र की पट्टी थी बची हुई, वो हमने फैशन पट्टी इसके अंदर से लगाई है। चारों साइडों पे दुपट्टे की हमने ये पट्टी अटैच की है। नीचे भी ये देखिएगा इसके सारी साइडों पे हमने ये पट्टी अटैच की है इसकी। इसको फैशन पट्टी भी बोलती है और ये लेस जो हमने दुपट्टे को लगाई है, ये बिल्कुल गुम तरीके से लेस लगाई है। ये देखिएगा, ये सारे दुपट्टे को हमने गुम लेस लगाई है। इस तरह से लेस लगाने से दुपट्टे की खूबसूरती में काफ़ी इजाफा हो जाता है। ये जो दूसरा ड्रेस दिखा रही हूँ, ये भी Lawn का ही है। ये भी एम्ब्रॉयडर्ड शर्ट है, जिसका नेक हमने बॉर्डर के साथ डिज़ाइन किया है और यहाँ साइडों पे ये वाली हमने लेस अटैच की। इस तरह की मार्केट में लेस काफ़ी अवेलेबल है और खूबसूरत लगती है। ये इस तरह की लेसेस लगाई हुई है, राउंड नेक के साथ है। फ्रंट और बैक साइड का जो नेक है वो राउंड है और फ्रंट साइड इसकी जो है एम्ब्रॉयडर्ड है। दामन जो है, दामन के नीचे हमने ये तरपाई की है और यहाँ पे जो इसका बॉर्डर था वो हमने इसके चौक पे सारा अटैच किया है। इसका ये साइड बॉर्डर था, इस तरह से ये हमने ऊपर से इसके बॉर्डर अटैच किया है इसके। ये इसकी बैक साइड का प्रिंट है, ये नीचे से इसके दामन का डिज़ाइन है और यहाँ पे हमने जो इसके चौक पे फ्रंट और बैक साइड के चौक पे ही हमने बॉर्डर अलग से ये अटैच किया है। ये देखिएगा कितने नीट तरीके से, कितने प्यारे तरीके से ये हमने इसका बॉर्डर अटैच किया है। यहाँ पे इसके स्लिट पे ये इसके बाजू का डिज़ाइन है, बाजू के आगे कटवर्क किया है। ये वाला बॉर्डर अलग से था। शर्ट की फ्रंट साइड पे ये वाला बॉर्डर था अलग से, ये हमने बाजू के आगे अटैच कर दिया है। ये चिकनकारी का है और यहाँ पे हमने लेस लगा के और ऊपर इसके बॉर्डर लगा के तो हमने इसको अटैच किया और अंदर से ये देखिएगा गुम तरीके से हमने ये सारे बॉर्डर वगैरह अटैच करते हैं। इस तरह का अगर आप इतना नीट काम करते हैं तो काफ़ी सारी मेहनत होती है, काफ़ी सिलाइयाँ लगानी पड़ती है, फिर आपका इस तरह का काफ़ी अच्छा जो काम है वो नीट तरीके से रेडी होता है। और इसके ऊपर से हमने ये देखे थे, ये बॉर्डर पट्टी अटैच की है अलग से। ये वाली जो बॉर्डर पट्टी ब्लू कलर की थी, ये भी इसके अलग से पट्टी थी और ये हमने लेस के साथ और इस बॉर्डर के साथ अलग से हमने इसके ऊपर अटैच किया है। इसके साथ जो है ये जो है सिंपल हमने शलवार इसकी रेडी की है। शलवार के नीचे हमने पहुंचे किए हैं। इस तरह से एक सिलाई ऊपर लगाई है, एक नीचे लगाई है। पौना पौना इंच का हमने यहाँ बुकरम अटैच किया है और शलवार का घेर हमने ज़्यादा करने के लिए यहाँ पे कपड़ा अलग से अटैच किया है। ये इसका शफून का दुपट्टा है। दुपट्टे को हमने पिको करवाई है कट वर्क वाली। इस तरह के दुपट्टों पे इस तरह की अगर पिको करवाते हैं तो काफ़ी खूबसूरत लगती है या लेस वगैरह के साथ डिज़ाइन कर सकती है। इससे थोड़ा सा दुपट्टा जो है ना आपका हैवी हो जाता है और सर पे टिकने लग जाता है। ये वाले इसको पिको करवाई है, खूबसूरत से कलर की, रोजी और स्किन कलर की इसकी पिको करवाई है। बड़ा खूबसूरत सा इस दुपट्टे का जो है ना ये इस तरह से लुक आ जाती है। पिको करवाने से भी या लेस लगवा सकते हैं या पिको करवा सकते हैं, लेकिन मैंने इस दुपट्टे को पिको करवाई है। इस तरह की पिको के डिज़ाइन काफ़ी मार्केट में है। ये भी Lawn का ड्रेस है ग्रे कलर में। इस गले को हमने लेस के साथ डिज़ाइन किया है। इस सूट की मैं ओवरऑल लुक दिखा रही हूँ आपको, इसका डिज़ाइन दिखा रही हूँ। ये इसका नेक जो है हमने ये शलवार वाले फैब्रिक से हमने इसका नेक रेडी किया है और ये गला हमने ऊपर की तरफ उल्टाया, उल्टा के उसके बाद हमने यहाँ पे लेस अटैच की है ब्लैक कलर की गले के साथ साथ। और यहाँ पे हमने सिंपल से बटन लगाए हैं ब्लैक कलर के। और ये जो शर्ट है ये प्लेट्स वाली शर्ट है, यहाँ पे फिटिंग के लिए हमने यहाँ पे प्लेट लगाए हैं। और ये इसका दामन का डिज़ाइन है और यहाँ पे हमने फैशन पट्टी लगा के यहाँ पे ये देखिएगा हमने सारे किनारों पे इसके अंदर से गुम तरीके से हमने ये लेस लगाई है ब्लैक कलर की। चाक पे दामन पे हमने लेस लगाई है। ये इसकी बैक साइड का प्रिंट है, बैक साइड पे भी हमने फिटिंग के लिए प्लेट डालनी है। राउंड शेप भी बैक साइड का नेक है और ये इसका बैक साइड का डिज़ाइन है। इस तरह से फ्रंट और बैक के ये चारों साइडों पे जो हमने शटल की लेस लगाई है। सिंपल शलवार है इसकी भी।
शलवार के नीचे एक एक सिलाइयाँ लगा के हमने इसके पोंचे बनाए हैं। सिंपल ये बगैर बेल्ट की शलवार है, ये बेल्ट वाली शलवार नहीं है, मैं ऊपर से दिखा देती हूँ। यहाँ से ये देखिएगा, ये बगैर बेल्ट वाली शलवार है। इसके दुपट्टे को हमने लेस के साथ डिज़ाइन किया है। ये इस दुपट्टे का डिज़ाइन है। इसके चारों साइडों पे हमने जो लेस लगवाई है वो हमने बाजार से लगवाई है पीको के साथ। ये इसके अंदर जो है ये देखिए, ये फैशन पट्टी की लेस नहीं लगी हुई है। अगर चाहें तो फैशन पट्टी के साथ भी इस लेस को लगाया जा सकते हैं, लेकिन ये Lawn का दुपट्टा है तो मैंने इसको बाजार से पिको करवा दिया और उसके ऊपर से एक एक बार इसके ऊपर से ये सिलाई लगाई गई है। थोड़ा सा इस दुपट्टे का डिज़ाइन है इस तरह से, इसको लेस के साथ हमने काफ़ी अच्छी लुक दे दी है। आजकल दुपट्टे और शर्ट पे सेम कलर की लेसेस का फैशन इन है। इस तरह से इस दुपट्टे को चारों साइडों पे लेस लगवाई गई है। ये भी Lawn का ड्रेस है, पर्पल शेड में है, रनिंग प्रिंट में है। इसका नेक जो काफ़ी खूबसूरत तरीके से बनाया गया है और यहाँ पे ये जो ट्राउज़र का फैब्रिक है उसके ऊपर हमने ये सिल्क थ्रेड के साथ स्क्वायर शेप में इसके ऊपर लाइंस लगाई हैं। ये वाला डिज़ाइन जो है ये मशीन के साथ इसके ऊपर सारा बनाया गया है। ये वाले गले आजकल फैशन में काफ़ी इन है। ये इसके दामन का डिज़ाइन है, नीचे हमने ये ट्रायंगल लगाए हैं और ये गोल तरीके से ये देखिएगा ट्रायंगल लगाए गए हैं, नीचे इसके दामन पर ट्रायंगल लगाए गए हैं और साइडों पर इसकी ट्राउज़र फैब्रिक की पाइपिंग की गई है। राउंड नेक में है, फ्रंट और बैक साइड का प्रिंट बिल्कुल सेम एक जैसा है और यहाँ साइडों पे जो इसके पाइपिंग की गई है और नीचे इसके जो ट्रायंगल लगा के तो इस शर्ट को डिजाइन किया गया है। ये जो ड्रेसेस दिखा रही हूँ ये मैं मदर कलेक्शन में से दिखा रही हूँ। अम्मियों के लिए जो है वो इस तरह के जो आप थोड़ा बहुत डिजाइन करके तो सूट रेडी किए जा सकते हैं, उनके ऊपर भी थोड़ी सी डिजाइनिंग कर देनी चाहिए। ये सूट के साथ का दुपट्टा है, देखिएगा कितना खूबसूरत प्रिंट है उस दुपट्टे का। पर्पल कलर का जो इसके साथ शर्ट का कॉम्बिनेशन है, वाइट दुपट्टा है और पर्पल इसके ऊपर डिजाइन है, काफी खूबसूरत है। इस दुपट्टे को बिल्कुल सिंपल पिको करवाई गई है। ये Casual ड्रेसेस हैं जो मैं आपको दिखा रही हूँ, जो घरों में गर्मियों में आम ही वियर किए जाते हैं, उनके ऊपर इतनी ज़्यादा डिजाइनिंग नहीं की जाती। साथ कंट्रास्ट में इसकी शलवार है, इसके भी नीचे से पोंचे बनाए गए हैं और पोंचों के ऊपर एक एक पाँव की सिलाइयाँ लगाई गई है। इस तरह से सिंपल इसकी शलवार है। Thanks for watching my video. मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।